Hello everyone, I am Ruby and welcome back to my channel Taramadhu ki Rasoi. तो दोस्तों, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि अभी रक्षाबंधन का फेस्टिवल आ ही रहा है और आप सभी उसकी खूब ज़ोर शोर से तैयारी कर रहे होंगे, मैं भी कर रही हूँ। तो उसी रक्षाबंधन के ओकेजन के लिए मैंने यहाँ पर Rakshanbhan special यानी कि राखी स्पेशल कपकेक्स के कुछ डिज़ाइंस बनाए हैं। I hope आपको बहुत पसंद आएंगे। अभी मैं आपको डिटेल में इसकी रेसिपी शेयर करूँगी। चॉकलेट फ्लेवर है ये कपकेक्स और उसके ऊपर बहुत ही अलग तरीके की मैंने डेकोरेशन की है और इसके लिए मैंने मार्केट का भी fondant यूज़ नहीं किया है। एक स्पेशल ट्रिक से मैंने इसमें एक fondant भी लगाया है। तो आज आप इस रेसिपी को अच्छे से देखिए और रक्षाबंधन से चाहे एक दिन पहले ही इसे बनाकर रखिए और जब अपने फेस्टिवल को मना रहे होंगे तो इन कपकेक्स को अपनी थाली में सजाइएगा। I am sure सभी को बहुत ही पसंद आएगा और ये आपके सेंटर ऑफ अट्रैक्शन बनेगा। तो आज मैं इसकी पूरी रेसिपी आपके साथ शेयर करूंगी, कपकेक बनाने का measurement से लेकर के कपकेक आपको कैसे बेक करने हैं। आज हम ओटीजी का भी इस्तेमाल नहीं करने वाले हैं। आप इस रेसिपी को ज़रूर घर पर ट्राई कीजिएगा और रक्षाबंधन पर इसे एक स्पेशल जगह दीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो रक्षाबंधन के स्पेशल अवसर पर छः कपकेक बनाने के लिए मैं आज measurement बता रही हूँ। तो एक मिक्सिंग बाउल के अंदर मैंने एक चौथाई कप गुनगुना दूध यानी कि ल्यूक वार्म मिल्क लिया है। इसके अंदर मैंने वन फोर्थ टीस्पून सिरका यानी कि vinegar ऐड किया है। आप चाहें तो नींबू का रस भी डाल सकते हैं। और अच्छे से मिलाकर जब आप इसे दो मिनट के लिए छोड़ देंगे तो ये दूध जो है कर्डल हो जाएगा, यानी कि इसका बटर मिल्क बन जाएगा। अब इसके अंदर हम तीन बड़े चम्मच यानी कि तीन टेबल स्पून oil डाल देंगे। इसी के साथ मैं आधा कप पिसी हुई चीनी का पाउडर डाल दूंगी और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ध्यान रखिएगा इसमें कोई भी लम्स या गांठ नहीं रहनी चाहिए। अब इसके ऊपर एक छन्नी रखेंगे और इसके अंदर मैं तीन बाई चौथाई कप डाल रही हूँ हमारा maida। तो आप चाहें तो यहाँ पर आटा भी ले सकते हैं। और देखिए मैंने तीन बाई चौथाई कप ही maida लिया था क्योंकि यहाँ पर दो टेबलस्पून हम डाल रहे हैं cocoa powder। अब साथ ही इसमें वन टीस्पून डाल देंगे baking powder और हाफ टी स्पून b.soda। सारी चीज़ों को अच्छे से छान लेंगे। आप चाहें तो ये चीज़ बाहर करके दो से तीन बार छान करके इसमें ऐड भी कर सकते हैं। अब पहले तो इसी मिक्सचर को अच्छे से मिक्स करेंगे और फिर ज़रूरत के हिसाब से इसमें और एक्स्ट्रा दूध या पानी डाल करके इसका बैटर बनाएंगे। फ्रेंड्स, मैं इन कपकेक्स को घर के लिए ही बना रही हूँ, इसलिए मैं इसमें दूध ऐड कर रही हूँ। अगर आप बाहर के किसी cake Order के लिए बना रहे हैं तो पानी यूज़ कीजिएगा ताकि इसकी शेल्फ लाइफ बढ़ जाए। तो बैटर हमारा रेडी है। अब इन कपकेक्स को बनाने के लिए फ्रेंड्स मेरे पास ये छः देखिए सिलिकॉन के मोल्ड है। ये मैंने विशाल मेगा मार्ट जो आता है उससे करीबन एक डेढ़ साल पहले लिए थे और ये काफ़ी सस्ते पड़ते हैं, तो अगर आपको ये कहीं भी मिले आप ज़रूर लीजिएगा। अब इनके ऊपर मैं ये जो पेपर के लाइनिंग कपकेक्स होते हैं वो लगा रही हूँ और ये जो आइसक्रीम का स्कूपर होता है ना फ्रेंड्स, उससे मैं इनको भर रही हूँ। तो आप देख सकते हैं बैटर की कंसिस्टेंसी थोड़ी सी पतली है। जो cake का बैटर होता है उससे कपकेक के बैटर की कंसिस्टेंसी थोड़ी सी पतली ही रहती है, इस बात का ध्यान रखिएगा।
और अब देखिए सभी में मैंने इक्वली अपने बैटर को डिवाइड कर लिया है। अब थोड़ा सा इसे ऐसे सेट कर लेंगे ताकि बैटर अपनी जगह पर फिक्स रहे। और यहाँ पर मैंने इसे cake टिन में रख लिया है क्योंकि आज हम ओटीजी में नहीं बल्कि मैं अपने एक राउंड इलेक्ट्रिक ओवन में इन्हें बेक कर रही हूँ। तो अगर आपके पास ये भी नहीं है तो आप कढ़ाई या कुकर में भी इसे बेक कर सकते हैं। तो लगभग आधे के जी cake के लिए जितना टेम्परेचर चाहिए होता है, जितना टाइम, उतना ही इनको लगा है। 25 से 30 मिनट में ये रेडी हो गए हैं। टेम्परेचर आप 160 से 170 का ही रखिएगा। और यहाँ पर देखिए हल्का ठंडा होने के बाद हम इन्हें सिलिकॉन मोल्ड से बाहर कर लेंगे। ये देखिए, तो जब तक कप cake ठंडे हो रहे हैं हम इसकी डेकोरेशन की तैयारी करेंगे। तो यहाँ पर 100 ग्राम वाइट चॉकलेट कंपाउंड को देखिए मैंने डबल बॉयलर की प्रोसेस से मेल्ट कर लिया है। और अब यहाँ पर हम चॉकलेट के कुछ सर्कल्स बनाएंगे। तो पहले दो सर्कल तो मैं वाइट ही बनाऊंगी, तो थोड़ी सी चॉकलेट मैंने डाली है सिलिकॉन शीट पर। इसे ओ एच पी शीट भी कहते हैं फ्रेंड्स, आप मार्केट से ले सकते हैं। तो स्प्रेड करने के बाद थोड़ा सा इसे ड्राई करेंगे और ऐसे ही मैं थोड़ी सी चॉकलेट और डाल दूंगी। इसमें मैं थोड़ा जेल कलर डालूंगी, अच्छे से यहीं पर मिक्स कर दूंगी। तो इससे जो है रेड कलर का शेड आ जाएगा। इसे भी ड्राई होने के लिए छोड़ देते हैं। ऐसे ही दूसरी जगह पर थोड़ी और चॉकलेट डालेंगे। अब यहाँ पर मैं येलो कलर डाल रही हूँ, अच्छे से इसे भी फैला लेंगे। और ऐसे ही दूसरी शीट पर भी मैं ऐसे ही चॉकलेट के कलरफुल सर्कल सी जैसी, अ, चॉकलेट को फैला लूँगी। तो यहाँ पर मैंने देखिए कप cake के साइज़ की ही बाउल ली है, छोटी सी कटोरी है, और इसकी मदद से अभी चॉकलेट को हम कट कर लेंगे। चॉकलेट अभी पूरी तरीके से ड्राई नहीं हुई है, बस उससे पहले ही आपको ये काम करना है। हल्के हल्के निशान बना लीजिएगा और फिर जब ये अच्छे से सेट हो जाए तब आप इन्हें बाहर निकाल लीजिएगा। ये देखिए, तो छः हमारे कप cake थे, उसी हिसाब से मैंने कलरफुल ये छः बना लिए हैं सर्कल। अब इसके ऊपर डेकोरेशन करने के लिए फ्रेंड्स मैंने चार ब्रेड के स्लाइस लिए हैं, उनके किनारों को कट कर लिया है और ब्रेड को छोटे-छोटे पीसेस में तोड़ लिया है। अब पानी और चीनी का मिक्सचर डाल करके मैं इसे अच्छे से गूंद लूँगी, जैसे हम आटा गूंदते हैं बिल्कुल वैसे ही। तो हमारा ये ब्रेड का जो है इंस्टेंट fondant रेडी हो जाएगा और इसका टेस्ट भी फ्रेंड्स बहुत अच्छा होता है। तो अब इसी से हम आज के राखी के कपकेक्स की डेकोरेशन करेंगे। तो कपकेक के ऊपर हम चॉकलेट लगाएंगे तो वो अच्छे से स्टिक हो जाए, इसके लिए मैं थोड़ी सी क्रीम इसके ऊपर स्प्रेड कर रही हूँ। मैंने तो जस्ट ऐसे ही डिज़ाइन बना दिया, आप चाहें तो क्रीम की एक कोटिंग ऐसे ही हल्के से कर सकते हैं। अब थोड़ा सा लिया है मैंने ब्रेड का fondant दो सिलिकॉन शीट के अंदर और अच्छे से उसे बेल लेंगे। अगर आप डायरेक्ट बेलेंगे ना फ्रेंड्स तो ये बेलन पे चिपक जाएगा, क्योंकि इसमें कोई oil वगैरह तो है नहीं, तो आप डबल प्लास्टिक शीट का ही यूज़ कीजिएगा। और अब इसको भी जो हमारे कपकेक का साइज़ था उस हिसाब से मैंने निशान देखिए लगाया है। और टूथपिक की मदद से फ्रेंड्स यहाँ पर मैं तीन हैंड्स बनाऊंगी, यानी कि हाथ, जैसे दो बहनों के हाथ राखी बांध रहे हों। तो पहले तो हम बीच में से एक बड़ा कलाई वाला हाथ बनाएंगे, इसे हम कट करेंगे पर पहले टूथपिक से मार्किंग करेंगे। और अब साइड में दो हाथ बनाऊंगी कि जैसे कोई इसे राखी बांध रहा हो।
तो बस फ्रेंड्स, मेरी ऐसी ही इमेजिनेशन है, उसी को मैं बना रही हूँ। ये देखिए, बहुत ही प्यारा सा ये डिज़ाइन लगेगा, आप एक बार ट्राई करके देखिएगा। और अब चाकू की मदद से जो हमने बनाया है निशान, उसको हम कट करेंगे। तो पहले तो आप मोटे मोटे कट मार करके पीसेस को अलग कर लीजिएगा, इससे आपका काम आसान हो जाएगा। और फिर जब ये पीस एक एक अलग हो जाएगा, फिर आप इसकी डिटेलिंग से कटिंग कीजिएगा। ये देखिए, ये काम थोड़ा सा पेशेंस का है फ्रेंड्स, और अगर आपके अंदर क्रिएटिविटी है, आपके अंदर थोड़ा भी धैर्य है, तो आप इसे बहुत ही अच्छे से कर पाएंगे। तो कभी-कभी त्योहारों के अवसर पर हमें थोड़ी मेहनत तो करनी बनती है फ्रेंड्स, तो ट्राई ज़रूर करिएगा। आप चाहें तो इसमें अपने बच्चों की भी हेल्प ले सकते हैं। ये देखिए, तो अब ये तीनों हाथों को हम आराम से उठा करके अपनी एक प्लेट पर पहले रख देते हैं। पहले बाकी के सारे कपकेक्स की डेकोरेशन तैयार कर लेते हैं, फिर एक साथ इन्हें सजाएंगे। अब जो दूसरा वाला मैं डेकोरेशन बना रही हूँ, उसके लिए भी थोड़ा सा fondant हम बेल लेंगे। अब हम एक गर्ल और एक बॉय यानी कि भाई बहन का फेस बनाएंगे। तो यहाँ पर राउंड से दो सर्कल पहले मैंने बना लिए हैं, देखिए टूथपिक से ही इसे अब कट कर लेंगे। आप कपकेक के साइज़ को ही फॉलो करके बनाइएगा। ये देखिए, अब जो fondant हमारा है उसमें ब्लैक जेल कलर डाल करके इसको ब्लैक कलर का कर लेंगे। बस हल्का सा ही कलर आपको मिलाना है और इसे भी रोल करके इसमें से बालों की शेप की कटिंग करेंगे, तो जिससे कि हमारा बॉय और गर्ल का फेस प्यारा सा बन जाएगा। ये देखिए, ये देखिए बहुत छोटी सी कटिंग करनी है और इसे ऐसे स्टिक कर देंगे। अगर फ्रेंड्स आपका ये जो पीस है ब्रेड का fondant का वो चिपके नहीं, तो आप चीनी और पानी का जो घोल होता है ना वो भी लगा सकते हैं। बट मेरा ये अच्छा खासा गूंदा हुआ है, हल्का मॉइस्चर वाला है, तो ये आराम से चिपक रहा है। और ऐसे ही देखिए मैंने बॉय का जैसे बनाया है, गर्ल का भी बनाएंगे। ये देखिए, हल्की सी शेप देनी है, बहुत ज़्यादा बड़ा साइज़ तो हमें बनाना नहीं है फ्रेंड्स, क्योंकि ये कपकेक्स के ऊपर जाने वाले हैं। ये देखिए, और इसे भी स्टिक कर देंगे। अब थोड़ी सी इसी fondant से आईज़, आईब्रो और वाइट fondant से नोज़ और रेड कलर से इसके माउथ और लिप्स बनाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, जो आज मैं आपको डेकोरेशन बता रही हूँ ना, ये आप अपने cake पर भी लगा सकते हैं। जैसे गर्ल और बॉय का फेस लगा दीजिए, हैंड्स बना दीजिए, और भी जो बाकी की डेकोरेशन मैं बताऊंगी वो भी बना सकते हैं। तो चॉइस आपकी, आप cake बनाएं या कप cake बनाएं। मैं आज कप cake बता रही हूँ आपको। ये लीजिए, फेस भी पूरा रेडी हो गया है, आईज़ भी और नोज़ भी। बहुत ही क्यूट फेस लग रहे हैं फ्रेंड्स। और रेड जेल कलर से मैं इनके माउथ बनाऊंगी, तो उसके लिए मैंने टूथपिक से ही देखिए कलर की बॉटल में हल्का सा कलर लगा लिया इनकी टिप पर, और बस एक स्माइलिंग सा फेस बना देंगे। ये देखिए, तो अब क्या करेंगे फ्रेंड्स, गर्ल का जो फेस बनाया है ना उसके बालों पर थोड़ी सी एसेसरीज लगाएंगे ताकि और ब्यूटीफुल लगे। तो मैंने रेड कलर का fondant बनाया हल्का सा, और इसको भी देखिए इसके बालों पर स्टिक कर दिया। देखिए कितना क्यूट फेस लग रहा है। इसे भी उठाकर प्लेट पर रख लेते हैं। ये देखिए, तो इस तरीके से पहले आप प्रिपरेशन कर लीजिए और फिर एक साथ इन्हें डेकोरेट कीजिएगा, इससे आपका काम आसान होगा।
अब यहाँ पर छोटा सा एक रेड कलर का हार्ट बना रही हूँ। ये देखिए कितने क्यूट लग रहे हैं ना ये। अब फ्रेंड्स बनाते हैं राखी, क्योंकि राखी के स्पेशल अवसर के लिए हम बना रहे हैं। तो मैंने वही ब्रेड fondant में ग्रीन जेल कलर डाल करके ग्रीन कलर बनाया है। Nozzle की मदद से देखिए मैंने उसे गोल कट कर लिया है। थोड़ा सा इसे स्प्रेड कर देंगे। अब मैं दूसरे कलर का fondant ले रही हूँ, जैसे येलो। आप जो भी कलर पसंद करते हो राखी के, आप वो ले सकते हैं। इस बार मैंने थोड़ा छोटा सर्कल कट किया है, ये देखिए आराम से ये के ऊपर स्टिक हो जाएगा। और अब इसके ऊपर एक सर्कल लगा दिया है रेड कलर के डॉट का। तो देखिए कितनी क्यूट सी राखी बन गई। और अब साइड में इसके लगा देंगे थ्रेड की डिज़ाइन। तो उसके लिए रेड कलर के fondant की मैंने ऐसी हाथों से रोल करके स्ट्रिप सी बना दी है और इसको इसके साइड में लगा देंगे। ये देखिए तो ये हमारी राखी भी बन गई। देखिए कितने प्यारे ये हमारे टॉपर्स लग रहे हैं। ऐसे ही और भी cake की डेकोरेशन बनाते हैं। तो इसके लिए मैं क्या कर रही हूँ, रेड कलर के fondant की पतली पतली दो स्ट्रिप्स बना रही हूँ और इससे ये देखिए प्लस का निशान बनाकर स्वास्तिक बना दिया है मैंने। अब स्वास्तिक बना दिया है तो थोड़ी सी राखी की जो डेकोरेशन होती है थाली में वो बनाएंगे, जैसे कि दिया, प्लेट में लड्डू। यहाँ पर एक राखी तो फ्रेंड्स मैंने छोटी सी बना ली, एक राखी मैं बड़ी साइज़ की बनाने वाली हूँ। तो उसके लिए मैंने थोड़ा बड़े साइज़ का देखिए सर्कल कट किया है। अब इसी के सेंटर में एक छोटा सा ग्रीन सर्कल और बनाऊंगी, तो उससे छोटे साइज़ के ढक्कन से सर्कल कट करेंगे और सेंटर में स्टिक कर देंगे। अब जो बाकी का स्पेस दिख रहा है ना फ्रेंड्स, वहाँ पर जितने भी एडिबल बीड्स आते हैं उनसे अच्छे से स्टिक करके मैं एक हैवी सी राखी बनाऊंगी, ताकि पर्ल वाली राखी एक बहुत ही सुंदर सी बन करके रेडी हो। और ये सभी चीज़ें एडिबल हैं तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं होगी। तो यहाँ पर एक एक मोती को देखिए मैंने स्टिक किया है, ऐसे ही बाहर और दूसरे कलर के मोती भी स्टिक कर लेते हैं। ये जितने भी मोती हैं ना फ्रेंड्स, ये आजकल मार्केट में खूब रॉ मटेरियल वाली शॉप पे मिलते हैं, जहाँ पे बेकरी का सामान मिलता है, एडिबल होते हैं, cake की सजावट वगैरह में यूज़ होते हैं। तो देखिए अच्छे से मैंने सारे मोती लगा करके राखी को डेकोरेट कर लिया है। और इसके साइड में भी थ्रेड बनाने के लिए मैं डबल कलर के fondant का इस्तेमाल कर रही हूँ ब्रेड के, और रेड बनाई है एक मैंने स्ट्रिप येलो, और दोनों को आपस में इस तरीके से ट्विस्ट करके ये डोरी बना दी है मैंने। एक्स्ट्रा को कट कर देंगे और लीजिए हमारी फैंसी सी एक और राखी रेडी है। अब जो हमने चॉकलेट के सर्कल बनाए थे ना फ्रेंड्स, वो भी रेडी हो गए हैं। तो अच्छे से आप इन्हें निकाल लीजिएगा। ये देखिए बहुत ही प्यारी शेप सर्कल की आई है। और जो साइड में निकल रहे हैं ना फ्रेंड्स, वो आप अपने बच्चों को ऐसे खाने के लिए दे सकते हैं, क्योंकि जब मैं ये बना रही हूँ ना तो मेरे पास में मेरे बच्चे खड़े हैं और वो बोल रहे हैं ये जो कटिंग आपने निकाली है ना चॉकलेट की, ये हमें दे दीजिए। तो ये देखिए कोई टूट भी जाए फ्रेंड्स तो कोई बात नहीं, आप उसे गर्म करके स्टिक भी कर सकते हैं। चलिए एक एक सर्कल को अपने कप cake के ऊपर रख लेते हैं। ये देखिए क्रीम की वजह से आराम से स्टिक हो जाएंगे। ये हमारा एक रेडी हो गया है। ऐसे ही मैं बाकी के ऊपर भी लगाऊंगी, पर पहले इसके ऊपर इसके टॉपर लगा लेती हूँ। तो यहाँ पर सबसे पहले हमने हैंड वाला जो टॉपर बनाया था ना, वो हम लगाएंगे। ये देखिए थोड़ी सी इसकी भी डेकोरेशन कर देंगे, लगेगा कि ये कोई दो गर्ल के हैंड है। तो रेड कलर की दो बेंगल्स बना लेते हैं और बीच वाले हाथ पर एक गोला सा लगा देते हैं राखी के लुक के लिए। ये देखिए तो कितना प्यारा देखिए ये कप cake सज गया है। ऐसी डोरी बना देते हैं दो।
ये लीजिए, राखी बांधते हुए हाथ कितने प्यारे लग रहे हैं। ऐसे ही दूसरा सर्कल लगाएंगे और इसके ऊपर जो हमने क्यूट से बॉय और गर्ल के फेस बनाए थे ना, वो स्टिक करेंगे। हल्का सा पानी लगा लीजिएगा और बीच में लगा देंगे एक हार्ट। तो प्यारे भाई बहन वाला कपकेक भी रेडी हो गया है। चलिए अब तीसरा बनाते हैं। इसके ऊपर वाइट कलर का चॉकलेट सर्कल रखेंगे और अब मैं रख रही हूँ एक स्वास्तिक का निशान और ये बाकी की डेकोरेशन। ये देखिए, तो एक और हमारा कपकेक रेडी हो गया है। इस पे मैंने देखिए चावल की लुक भी दी है और एक प्लेट में येलो कलर का fondant बचा था तो उसके रोल लगा दिए हैं, जैसे कि लड्डू की लुक आएगी। ये देखिए, बिल्कुल लग रहा है कि मोतीचूर के लड्डू हैं। तो राखी की थाली भी हमारी तैयार हो गई है। और अब जो हमारा चौथा कप cake है उस पर मैं येलो कलर का चॉकलेट का सर्कल लगा रही हूँ और इसके ऊपर सिंपल सी ये राखी रख रही हूँ। अगर ये स्टिक ना हो फ्रेंड्स तो नीचे पानी लगा लीजिएगा मीठा वाला। तो ये हमारा एक और कप cake रेडी हो गया है। नेक्स्ट को बनाते हैं। इसके ऊपर मैं बड़ी वाली जो राखी हमने पर्ल वाली बनाई थी उसको प्लेस करूँगी और इसकी डोरी को ना फ्रेंड्स थोड़ा थोड़ा बाहर निकाल देंगे। तो देखिए कितना प्यारा ये मोतियों की राखी वाला डिज़ाइन वाला कप cake रेडी हुआ है। और लास्ट में मैंने ब्लू कलर का देखिए ये चॉकलेट का सर्कल लगाया है। इसके ऊपर मैं जस्ट ऐसे ही न्यूट्रल जेल को पाइपिंग बैग में डाल करके hashtag one bro happy rakhi लिख रही हूँ। तो लीजिए राखी के लिए हमारे स्पेशल से बहुत ही सुंदर तरीके से डेकोरेट हुए हुए ये छः कप केक्स रेडी हैं। आज जो मैंने measurement बताया फ्रेंड्स उसमें मेरा कुछ भी बैटर नहीं बचा। छः कप cake आपके आराम से रेडी होंगे। तो फ्रेंड्स देखिए कितने सुंदर हमारे ये कप cake लग रहे हैं, सभी कलर्स इसके अंदर मौजूद हैं। ये देखिए।
तो देखा फ्रेंड्स आपने कितना आसान होता है कपकेक्स को बनाना। अगर आप करेक्ट measurement रखेंगे, सही तरीके से उसकी baking करेंगे तो आपके भी कपकेक्स एक बार में परफेक्ट बनेंगे। और कितनी आसान तरीके से देखिए हमने ब्रेड के fondant से उसके ऊपर डेकोरेशन की है। तो जो लोग बिगिनर हैं, जिनके पास बहुत सारे मटेरियल नहीं है, वो लोग इस मेथड से इस रक्षाबंधन पर जरूर इन स्पेशल कपकेक्स को बनाइएगा। और आज की रेसिपी, आज का ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक शेयर जरूर करके चैनल को भी सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और हाँ, आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो आज के लिए गाइस बस इतना ही, मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में कुछ और नया सीखने के लिए। तब तक के लिए bye bye, take care, keep trying and keep baking.